Hey everyone, how are you? क्या बच्छे होंगे? और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि graduation के बाद polytechnic करना चाहिए या नहीं करना चाहिए क्या graduation के बाद आपको polytechnic करना सही है या नहीं है, इस पूरी वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे और पहली बार अगर आप polytechnic अड़ा चैनल पहा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकोन को प्रेस करिए ताकि हर वीडियो के प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे गाईज हम बात करेंगे कि क्या graduation के बाद polytechnic करना चाहिए या नहीं करना चाहिए आज का जो दौर है काफी जादे लोग अपने करियर को लेके शक्योर हैं तो आप भी अपने करियर को लेके शक्योर रहिए समझदार रहिए तब ही जाकर के बेटर है नहीं शक्योर रहेंगे नहीं समझदार रहेंगे तो लाइप में पस्ताने का लामा और कुछ नहीं है अब बहुत सारे लोग मेरे से career counseling लेते हैं मेरे से बात करते हैं और directly जिन लोग allowed ko भी बात करनी है लिंक description में है उस पर click करके में से बात कर सकते हैं तो maximum लोगा question आता था और मैंने B.A. किया है तो मैं polytechnic करूँ या ना BSC किया है polytechnic करूँ या ना करूँ बहुत सारे लोगों का ये query आ है कि BBA किया है, BCA किया है क्या मैं polytechnic कर लूँ तो बेटर रहेगा तो guys मैं आपको बता दूँ कि अगर आप graduation किये हो तो आप graduation level की job के दियारी करो ना, polytechnic में क्यों जाना भाई कुछ लोगों का कहना आई है कि सर, polytechnic के बाद job लग जाती है ये बात अगर 7-8 साल पहले, 5-7 साल पहले आप कहलो अगर करते तो मैं मान लेता कि हाँ चलो, polytechnic के बाद job लग जाती है लेकिन कोरोना के बाद जिस तरह से डिजिटल इंडस्री बढ़ी है छोटी-छोटी टर्म्स के कूर्स करके polytechnic वाल उससे जादे आप कमा सकते हो तो आपको ये बात mindset में पहले तो लाना ही नहीं चाहिए अगर आप graduation किये हो तो graduation level में बहुत सारी government job है तो तीन साल आप polytechnic में दोगे उससे बेटर की तीन साल government job की तयारी करो government job में SSTCGL है उसका railway हो गया बैंक की नौकरी हो गई बहुत सारी job है गाइस बैठोगे ने IES, PCS, पुलीस तुनिया भर के नौकरी आएं नौन टेक में सबसे ज़्यादे नौकरिया है टेचिंग में अलग से job है आपके लिए तो अगर आप technical field में जाते हो तो वहाँ से एक challenges और भी government job में जाने के लिए रहेगी कि number of vacancies कम आती है seat एक कम है लोग अब जादे है तो 5-7 साल पहले जो scenario था वो पूरी तरह से पलट चुका है तो इस पर आपको सोचने के ज़रुवत है अगर आप नहीं सोचोगे ना तो फिर वही लगए यार यार क्या हो रहा कभी engineering में 40,000-50,000 vacancy एक साथ central government भी नहीं निकाला आज तक सबसे जादे जेटियों में 10,000-9,000 ऐसे vacancy निकलती थी वो भी बंद हो गया junior telecom officer का तो आप अगर graduation किये हो तो आप graduation level पे government job की तैयरी करो ठीक है वो better रहेगा दूसरा कि अगर आपको job चाहिए जल्दी चाहिए graduation के बाद तो भाई बहुत सारे option आप डिश्टल मार्केटिंग कर लो प्रोग्रामिंग सीख लो एब डेवलेमेंट, वेब डेवलेमेंट, AI टेकनलोजी उसका data analyst है बहुत सारे multiple career option जो polytechnic से 10 time better है दस गुना जादे आपको पैसे कमागर के दे देंगे तो आप ऐसे focus बत करो पॉलेटेकनिक करो, मैं कहारा हूँ यह पॉलेटेकनिक बुरा नहीं है लेकिन अगर आप graduation के बाद करना चाहते हो तो मुझे लगते है थोड़ा सा time आपका 3 साल पर बाद हो जाएगा और उस time में आप और भी बहतर कर सकते हो और भी अच्छ-च्छे career opportunity है तो explore करिए लेकिन आप जिन लोग का मन है कि नहीं मैं किसी कारण बस नहीं कर पाया पॉलेटेकनिक अब करना चाहते है अपने technical degree को एक level पे लेके जाना चाहते है तो वो लोग करें उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो technology में interested है टेकनिकल डिगरी के साथ ही आगे बढ़ना चाहते है तो वो लोग धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और जो लोग नहीं interested है उनका तो कुछ पताई नहीं वो तो ऐसे ही है तो मेरा काम तक आईज आपको बताना आपको actual चीज बताना और आपका काम है उस पर वर्क करना और जिन लोग को career counseling चाहिए link description में वर जाके जरूर देखे और जो भी query हो आप comment जरूर करें और टेलीग्राम पे जाके join कर लीजिए link उसका भी description में है मिलते हैं आप से next video में Thank you